नमस्कार, मैं हूं कुंदन कुमार, आपका सड़क सुरक्षा साथी। तो स्वागत है आपका मेरे इस वीडियो में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका Traffic Challan हो जाए और लापरवाहीवश अगर आप उस चालान का भुगतान नहीं करते हैं तो भविष्य में आपको किन परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो वीडियो बहुत आपके लिए अहम है, क्योंकि चालान होने के बाद हम उसका भुगतान नहीं कराते हैं और बाद में हमें बहुत ज़्यादा परेशानियों से गुजरना पड़ता है। तो अहम जानकारी के लिए अंत तक जरूर बने रहिएगा मेरे साथ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन जरूर दबा लीजिएगा, जिससे कि आरटीओ से संबंधित मैं कोई भी जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचा सकूं। और हाँ, दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को। दोस्तों, हमारे भारत में लगभग डेढ़ लाख मौतें हर वर्ष सड़क हादसों में हो जाती हैं, जिनका मुख्य कारण देखा जाए तो वो वाहन चालक के द्वारा लापरवाही से गाड़ी चलाना, ट्रैफिक नियमों को तोड़ना, उसके बाद वो हादसे का शिकार होना, फिर मौत को प्राप्त हो जाना, ऐसा आंकड़े निकल करके आते हैं। तो इन हादसों को रोकने के लिए ट्रैफिक पुलिस के द्वारा वाहन चालक जो लापरवाही से गाड़ी चलाते हैं उनका Traffic Challan किया जाता है। Traffic Challan करने के बाद उनका डॉक्यूमेंट सीज किया जाता है। डॉक्यूमेंट सीज में आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस या आरसी वो ट्रैफिक पुलिस सीज कर देती है, जिसके बाद आपको उस चालान के भुगतान के लिए अपने आरटीओ कार्यालय या आपके जिला अदालत में आपको जाना पड़ता है, जहां पर आपको according to motor vehicle act, motor vehicle act के अनुसार आपको किए गए चालान का जो जुर्माना बनता है वो जुर्माना का भुगतान करना पड़ता है और उसके बाद जा करके आपका डॉक्यूमेंट को है वो रिलीज किया जाता है और उसके बाद आपको उसकी रसीद दी जाती है। पर कुछ लोग लापरवाहीवश या Traffic Challan का जुर्माना ज़्यादा होने के कारण चालान का भुगतान नहीं करते हैं। पर मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि अगर अब आपने ये लापरवाही दिखाई या Traffic Challan होने के बाद आपने उसका भुगतान नहीं किया तो भविष्य में आपको बहुत ज़्यादा परेशान होना पड़ सकता है। और वो परेशानी क्या हो सकती है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपका चालान का रिकॉर्ड पेंडिंग है और आपका अगर दोबारा चालान हो जाता है तो आपको motor vehicle act 207 under section के तहत आपकी गाड़ी इंपाउंड हो सकती है। अगर आपका ड्राइविंग लाइसेंस रखा हुआ है और जुर्माना ज़्यादा होने के कारण और आपने लापरवाहीवश चालान भुगतान नहीं किया तो आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस दोबारा नहीं निकलवा सकते हैं। जिस गाड़ी का आपका चालान हुआ हो उस गाड़ी की आरसी अगर आपकी सीज हो गई या आपने लापरवाहीवश वो चालान भुगतान नहीं किया तो उस गाड़ी नंबर से संबंधित कोई भी काम, जैसे कि उस गाड़ी को बेचने के बाद उसको ट्रांसफ़र करवाना, आरसी खो जाने पर उसकी डुप्लीकेट निकलवाना या लोन कैंसिल करवाने जैसे जो काम है वो भी आप उस आरसी से संबंधित नहीं करवा सकते हैं। अगर आपको अपनी गाड़ी एक स्टेट से दूसरे स्टेट लेकर जानी हो तो उसकी आप एनओसी भी नहीं ले सकते हैं। उसके बाद अगर आपकी गाड़ी चालान में है और उसको आपने भुगतान नहीं किया है तो वो परिवहन के रिकॉर्ड में, वाहन सेवा के रिकॉर्ड में वो ब्लैक लिस्टेड होगी, आप डिफॉल्टर घोषित हो जाएंगे। अगर आप विदेश जाने के इच्छुक हैं और अगर आपका ट्रैफिक का चालान हो गया है तो उसके बाद आपको पुलिस वेरिफिकेशन में भी उन परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है और आपका अपना ट्रैफिक का चालान जो है वो उसको क्लियर करवाना पड़ सकता है। हालांकि ये प्रैक्टिकल लुधियाना ट्रैफिक पुलिस के द्वारा ही एक बारी किया गया था, बल्कि अन्य शहरों में या अन्य ट्रैफिक पुलिस के द्वारा अन्य राज्यों में इसको अभी लागू नहीं किया गया है। ज़्यादा देर होने के बाद भी आपको कोर्ट का सम्मन आ सकता है, जिससे कि आपको कोर्ट में जवाब देना पड़ सकता है और बहुत परेशानी में फंसना पड़ सकता है। तो ऐसी परेशानियों से ना गुजरना पड़े, ऐसी परेशानियों का सामना ना होना हो, अगर आपका ट्रैफिक का चालान हुआ है तो उसको जा करके ज़रूर भुगतान कर लें, जिससे कि आप भविष्य में होने वाली परेशानियों से भी बच सकते हैं। और अगर आपने अपने ड्राइविंग लाइसेंस या आरसी के संबंध में कोई काम भी करवाना हो तो उसके लिए भी आपको किसी भी तरह का परेशानी ना हो। दोस्तों, किस Traffic Challan का या किस डॉक्यूमेंट का कितना जुर्माना होता है उसके संबंध में भी एक वीडियो मेरे इस चैनल पर अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी वो लिंक आपको दे दिया गया है, वहां पर भी जाकर के आप इसकी पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियो के लिए बने रहिए मेरे इस चैनल के साथ। तो मिलते हैं जल्द ही, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।
Yeah.